नमस्कार मित्रों, हम आप सभी का स्वागत करते हैं आज के हमारी लाइव लेक्चर्स में मित्रों, आज हमारे साथ हमारे इस लाइव लेक्चर के लिए जो सब्जेक एक्सपर्ट जोड़ चुके हैं वो हैं डॉक्टर नौशाद आलम डॉक्टर आलम काफी समय से जामिया, मिलिया, इस्लामिया में उर्दू अकादमी के अंदर टीचिंग करते हैं एवं स्टूदिन्स को उर्दू की बारे में जानकारी प्रदान करते हैं मित्रू आज हमारा जो टॉपिक है वो हमारी सीरीज है उर्दू लिटरी मूव्मेंट जिसके अंदर गर्थ हमारा जो आज का टॉपिक है वो है दलित अदब यानि दलित लिटरेचर उर्दू के अंदर मित्रू आज हम इसमें चीज़ों को डिसकस करेंगे वो है अर्दू अधब दलित अधब अर्दू में उसकी हिस्ट्री के बारे में और फिर उनके कुछ रिफरेंसेश भी आईए मिलके स्वागत करते हैं डॉक्टर आलम का और आपको लेचरते हैं इस रोजक चटा की और आपका बहुत बहुत स्वागत है डॉक्टर आलम और प्रीस हमें कुछ पताईए इस अधब के बारे में बिलकुल जरूर बहुत बहुत शुक्रिया बुलाने का आप अपने स्टूडियो में अर्दू अदब में दलीत अदब की तहरीक की तलाश ये एक नई बात है मैं यह नहीं कहता कि मजलूमों और लाचारों के हक में अर्दू में शायरी नहीं हुई या ऐसे अपसाने नहीं लिखे गए जिन में आशे पर आबाद अफराती कहानी को पेश ना किया गया हो तरकिप पसंद तहरीक के जिर ऐसा जो शायरी हुई है और जो अपसाने लिखे गए है उनमें हमें वाज़े तोर पर एक हसास वनकार दिखाई देता है जो इनसानों पर हो रहे मजालिम के खिलाफ कमरबस्ता नजर आता है लेकिन वो दली तदब जिसकी गूँज हिंदी समेट दिगर अलाकाई जबानों में बड़ी तवानाई के साथ उबर रही है या उबर चुकी है और लगतार तेज से तेज़तर होती जा रही है क्या ऐसी कोई तहरीक या ऐसा कोई रुजहान अर्दू अदब में फरोग पा रहा है अगर है तो उसके निशान दही होनी चाहिए और उसके हुदूद महानी और मفाहिम तक रसाई की कोशिक करना जरूरी है ये बात मानी हुई है कि एक ही मुलक में रहकर कुछ जबानों में कुछ मौजवात को बरता जाए और कुछ जबानों में न बरता जाए ऐसा नहीं हो सकता अगर मौज़ू इनसानी जिन्दगी पर किसी ना किसी तोर पर सदंदास होने वाला है तो कोई भी जबान उस मौज़ू से बहुत दिनों तक अलाहिदगी अख्तियार नहीं कर सकती ये मुम्किन है कि अगर मौज़ू किसी जबान के मिज़ाज या उसकी फिक्री रिवायत का जिजवे खास नहीं है तो उसको ज़्यादा बड़े पहमाने पर अदवियात में जगा न मिले ताहम इसका जिक्र किसी रा किसी तोर पर जरूर होगा आज हम बात कर रहे हैं अर्दू में दलित अदब पर तो पहले लफ़ दलित की तखीक पेश है ये जो दलित का लफ़ है असर हाजिर की स्यासी है समाजी औ तहजीवी डिसकोर्स का एक बहुत अहम मौसु है अदब में भी इस लफ़ का इस्तेमाल आज कस्रस से हो रहा है बलके इस लफ़ के हवाले से एक पुरी तहरी जारी है दूसरे लफ़ों में अदबी डिसकोर्स की सतर पर इस लफ़ के तोस्स से एक पूरा कहना चाहिए कि तखलीकी औ तनकीदी अदब का बाब खुल गया है जिसे दलित अदब की तहरीक से भी मौसुम किया इस लफ़ है अंग्रेजी में लफ़ दलित के लिए अमूमन कुछ अलफ़ाज इस्तमाल होते हैं जैसे आउट कास्ट, एकस्टिरियर कास्ट, डिप्रेस कास्ट, या डिसड़्वांटेस्ट कास्ट वगयरा ये कुछ अलफ़ाज हैं जिन से हम दलित लफ़ को ताबीर करते हैं ये हम अंग्रेजी में इस तरह के लफ़ाज इसमाल करते हैं हिंदी और उर्दो में लगवी अतवार से दलित लफ़ के माना पामाल शुदा, ताराज, कुछला हुआ, दला हुआ, दबाया हुआ, रौंदा हुआ, इस तरह के मानिया आपको मिल जाएंगे लेकिन इस्तलाही तर पर ये लफ़, इस लफ़ के जुम्रे में समाजी एतवार से वो तबकात आते हैं जिन्हें हजारह साल से हमारे माशरे में आउटकास्ट की तरह ट्रीट किया आता रहा है साथ ही जो पामाल शुदा, ताराज और दबे कुछल तबकी के शक्ल में अपनी अलग शनाक्त के लिए मजबूर है आप देखिए कि इन तबकात की जो शनाक्त काइम हो चुकी है उसका आलम यह है कि हिंदुस्तानी समाज के जातपात वाले सक्टगीर निजाम में ये तबके न तो अपनी शनाक्त बदल सकते हैं और नहीं अपनी समाजी दर्जा बंदी में किसी तबदीली का तस्वर कर सकते हैं वो लाजमी तोर पर आईनी एतवार से भी अपनी इसी शनाक्त को काइम करने पर मजबूर है क्योंकि आईन की दफ़ा एक तालिस की रूस से इन तबकात को हासिल S.C.S.T. का दर्जा और उसके तहत हासिल जो कस्टिशनल कहना चाहिए मुराद हैं जो फाइदे हैं उसी सुरत हाल में बहाल रह सकती हैं जब वो हिंदुस्तानी जब वो हिंदू मौाशरती निजाम के जो मतायना दर्जा हैं जो क्लास है उसमें शामिल रहा है तारिखी लिहाद से लफज दर्जा को सबसे पहले महात्मा जोयतिवा फूले ने बरता है और उनका जो तालुक था वो महराश्ट से था और वो जात के माली थे जिसे हिंदू मजहब के जात्पात पर मबनी निजाम में अच्छूत गरदन जाता है महात्मा जोयतिवा फूले ने आला जातियों की तरफ से जो अच्छूतों के साथ गर इनसानी सलूक हो रहा था समाजी नाबरावरी थी और उनके इस्तेहसाल के खिलाफ पहली दफ़ा बहुत ही और्गनाइजड और बहुत पुर्जोर आवाज में उनके खिलाफ सदा एहतिजाज बलंद की थी इन तबकात को मुटहित करके जो उनके कहना चाहिए के डिमोक्रिटिक राइट्स थे जो उनके इनसानी हुकूग थे उनके लिए उन्होंने स्ट्रगल की उसकी इप्तिदा की और उन्होंने जदुजध के दौरान इन पसमादा मजलूम और अच्छूत बरादरियों के लि अजीम शक्सियत डाक्टर भीम राव अंबेटकर की थी डाक्टर भीम राव अंबेटकर हमारे आईन के मेमार भी थे उन्होंने आला जात के जरीए अच्छूत करार दी गई बरादरियों के लिए लफस दलित के इस्तेमाल पर ही जोर दिया उनकी नजर में वो समाजी तका और बरादरियों ही दलित हैं जो आला हिंदू जातियों के जरीए अच्छूत तसवर की जाती रही हैं डाक्टर अंबेटकर के मताविक दलित ना तो हिंदू मजभब या समाज का हिस्सा है और नहीं वो मुसल्मान है बलके वो एक ऐसी जमात या बरादरियों हैं जिने हिं औरों बरसों से सिर्फ एक्स्प्लाइटेशन का शिकार बनाया है बलके उन्हें गहर इन्सानी मखलूक के तोर पर देखा और उनके साथ नर्वा सलूक किया है दलित पैंथर तन्जीम का नाम आपने सुना होगा उसने अपने मनशूर में इस लबस की वजाहत की लिखा के शि जाकर के दलितों के दोस्त और दुश्मनों की बहशान भी बताई गई उसमें ये बताया गया कि जात पास के नजाम की मुखाल्फत करने वाली इनकलाबी सियासी जमातें इस तहसाल को खत्म करके समाजवादी रचना कायम करने के लिए जद दुजध करने वाले बाहें बा दुरिक्तार के हार्मी, जमींदार, इजारदार, बड़े सर्मायदार, समराजवादे के दलाल, समराजवाद के दलाल, दलाल और नुकर शाही के हामी ये सब हमारे दुश्मन हैं अब ये जितनी भी तारिफात मैंने आपके सामने पेश की, ये इतनी भी दलित लबस के होईरे से जो दखीक आपके सामने रखकी, उनसे ये वाज़ होता है, कि दलित अदीबों का समाज़ी और सियासी तनाज़ुर सिर्फ जात पात के मसले तक महदूद नहीं है, दलित अ देखेंगे बहुत अंदर जाएंगे डीब में, तो कई मसाइल पर कशा कश पाई आती है, लेकिन ये अख्तलाफात फुरूई हैं, दलित अदीबों को मागसी अदीबों और मुफिक्रों से ये एक अहम शिकायत है, कि वो जात पात के मामलात में उनही रवायती तास्वात का शिकार नजर आते हैं, डक्टर अम्बेटकर खुद भी समाजबात के हक में थे और तमाम मजहभी आडंबरों के खिलाफ खड़े थे, बुद मजहभ पर अपनी तहरीरों में उन्हें इन बातों पर जोर दिया है, और एक ऐसा माशा कायम करने के हक में हैं, जो माशी लू माकसवाद धरित मिल जूल कर अपनी तहरीर को वसी बनियादों पर चला रहे हैं, अगर माकसवाद ने के एक गरों ने जिन्दगी और सिहतमन समाज का शूर बखशा है, तो दूसरे गरों ने जिन्दगी के तलख तजरबास से और उसकी चक्किम पिसकर ये सिहतमन शूर हा डाक्टर अमबेटकर की फिकर का मरकस इनसान था, इसलिए उसके हुदूत के दाएरे में पूरी इनसानियस सिमटाती है, फलसफी और मफक्र तलसी राम के मताबिक आज की तारीख में डाक्टर अमबेटकर की हमगीयत ही दलित अदब की मरकजी धारा है, शरन कुमार लंबा अार्णी को अपनी गुलामी का एहसास हुआ, उनके कर्व को आवाज मिली क्योंकि इस जमीनी समाज को बाबा साहब की रूप में अपना हीरो मिला, दलितों का वो कर्व ही दलित अदब का मौलद है, दलित अदब का कर्व मैं का कर्व नहीं, वो जात बाहर किये गएगए स उसकी मकमन लफी की है और उन कद्रों को नकारा है जो अद्मे मसावात के तस्वर को मजबूत करती है द्यापवार मश्हूर दलित शायर और लेखक है वो एक जगह लिखता है इस दोरान दलित अदब ने मित यानि देव मालाई अफसानों के सवाल को भी उठाया अब तक हिं को उसी रूप में इजद बख्शी गई थी मराठी में हीरोईन को भी सीता या राधा के किरदार को बन्याद बना कर पेश किया जाता रहा है हीरो को भी इसी रोशनी में पेश किया गया यही रहीं बलके मार्गसवादी लेखकों ने भी जहां कहीं इनकलाब कर जिक्र किया है या इनकिलाबी सियाको सबाक में तश्वीहों का इस्तिमाल किया है वो शंकर के तांड़ा रूप या सुदर शंचकर को ही जादा पेश करते हैं लेकिन इसके बर खिलाफ दली तदब में ऐसे मजभी तकद्दूस की तरह विशारा या ऐसे किरदारों का इस्तिमाल बिलकु अलग माना में मिलता है उनके हाँ आज के साइंसी दोर की नई कद्रों और नई मित्र के बागी हिरोईनों को ज़्यादा इजद की निगाह से देखाया आता है बाबुरा और बागुल की कहानी सूड यानी बदला की हिरोईन की सिलसे मिसाल दी जा सकती है मजभ के रिवायती किरदारों को दली तदब में बिलकुल अलग तरीके से इस्तेमाल किया गया है इस अदब में रिवायती किरदारों से मुत्तलिक उठाया गया ये सवाल नहाय तहमें इस अदब में निचली जातों पर जो मजालिम होते हैं उनका जिकर बड़े पूर्जोर तरीके से उठाया जाता है उस समाज की जो घुटन है उसको पूरी तरह महसूस करा देता है जिसने अपनी ही जैसे इनसानों का वखार चीन के इनसानियत के सब्रदस तोहीं किया यहां दली तदब से कुछ मिसालें पेश करता हूँ जिन से हमें अंदाजा होगा के दली तदब में किन हसास मसाहिल को तखलीकी सदस के साथ पेश किया गया है शंकर राओ खरत की एक कहानी है पत्र शहर से गाओं के एक दली तके नाम अपने एक अजीज का खत आता है महार अनपढ़ है और गाओं के पाटिल के पास वो खत पढ़वाने के लिए जाता है पाटिल जिसका तालुक उची जाज से हैं उची बरादरी से है उस महार को दिन भर दो तीन गाड़ियां भरकर लगड़ियां चीरने पर मजबूर करता है और शाम को दो लाइन का खत परता है जिसमें उस दलित की बहन की मरने की खबर है दूसरी मिसाल लीजे दया परवार की एक नजम है खंडर एक तरकी पसंद शहर खंडर में तबदील हो चुका है एक अरसे बाद असारे कदीमा के लोग उसे खोदते हैं और शायर जो सनती शहर की तारिफ सुन चुका था उसे देखने जाता है शायर को वहाँ चिमनिया दिखती हैं मशीनों के पुर्जे नजर आते हैं तो उसे मालूम होता है कि यह सनती शहर था लेकिन उसे उस वक्त बहुत ताज़िब होता है जब उन्ही खंड़ों में एक तख्ती मिलती है जिस पर लिखा हुआ है यह प्याव सब धर्म और जात के लोगों के लिए है शायर को यह पढ़कर बहुत ताज़िब होता है कि ऐसे सनती दोर में भी आदमी आदमी में ऐसा भेदभाव पाये जाता था तो अच्छा ही हुआ कि ऐसा शहर जमीन में गड़ गया ऐसी तहजिब इसी लाइक थी इसी गाबल थी यह दो मिसाले हुई एक तीसरी मिसाल दीखिए योगी राज वागमरी की कहानी है अद्रेक यानि के गुसा वो गाबले सिक है कहानी का एक किरदार एक गरीब दलीत लड़का अपनी काबलियत से इस कालशिप हासिल करता है कालिज में तालीम हासिल करता है उसका बाप गाउं में गिनाउने किसम का काम करता है मतलब कि मुर्दा जानवरों की जो खाल है वो उतार कर उसका गोश बेशना और खाना वगएरा उसका बेटा पढ़ लिक जाता है पढ़ लिकर वो शहर जाता है तो वो अपने बाप से इस बात पर इसरार करता है कि वो इस गिसम के काम छोड़ दे बाप बेटे कहने पर वो काम छोड़ भी देता है लेकिन काफी कोशिश के बाद भी जब बेटे को पढ़ने लिखने के बावजूद कोई काम नहीं मिलता है शहर में तो मजबूर होके शकर के कारखाने में मेला उठानी की नोकरी करने पर मजबूर हो जाता है और आखिर बाप भी अपना आबाई पेशा जो के घिनावना काम था वो उसे इक्तियार कर लेता है तो आपने देखा कि ये तीन मिसाले जो मैंने आपको दी योगी राजवाग मरे की कहानी देवापार के एक नजब और शंकर राव खरत की जो कहानी आपके सामने पेश की उससे आपको बहुत कुछ अंदाज़ा हुआ होगा दलिद बेदारी की तहरीक जदीद हिंदुस्तान की समाजी औ सियासी जद जोध का एहम पहलू है इसमें दलिद समाज की समाजी, सकाफती, मजहवी औ सियासी आज़ादी शामिल है जदीद हिंदुस्तान की मुक्तलिद तहरीकों में आप देखेंगे कि दलिद बेदारी की जो तहरीक है वो पसमादा तपकों की नज़ात और आज़ादी की सही मानों में मुकमल इनकिलाबी तहरी कह सकते है दलीत बेदारी, दलीतों की नजाट, जात-पात के नजाम के खात्मे छुआचूट के खात्मे और आला जातियों की समाजी बरतली के खात्मे की तहरीक है इस तहसाल खाज़ेनी हो या समाजी, इक्तसादी हो या मजहभी उसके खिलाब बगावत होना ते है खाह उसमें कितना भी वक्त लगे एक शायर कहता है जल्म फिर जल्म है बढ़ता है तो मिट जाता है तलिक तहरीक और इस तहरीक के जिर असर परवान चड़ने वाला दली तदब इसी इस तहसाल के खिलाफ बगावत का तर्जमान है हमें देखना चाहिए कि वो कौन सी और एहन तस्निफात है कुछ तसानिफ जिनके हवाले से हमने महसूस किया कि दली जिस कर्व से गुजर रहा है यानि उसका मसला रोटी का मसला नहीं है उस समाज बाहर किये का जो मसला है वो उसके लिए एहम है दली तस्निफात में बहुत सारी तस्निफात हैं वैसे गुछ खास की मिसालें मैं आपके सामने पेश करता हूँ नाम देव धसाल गोल पिठा ये बहुत ही मशूर तखलीक है बहुत मशूर क्रियेशन हैं से पढ़ना चाहिए सुरेश कदम शायर उनकी तखलीक है प्रहलाद चन्विंकर आडिट और शायर उनकी तखलीक है दयापवार गोविंद वाडा और बलोते बलोते ये उनकी सवाने उम्री है बड़ी शानदार सवाने उम्री से पढ़िए आपको दलित अदब के हवाले से जो दलित चेतना किस तरह से अबरी है और क्या कर्ब है उसको महसूस करने में आपको आसानी होगी परकाश जादो दस्तखत बाबूरागल मरंसोस हुट आहे अनाबहो साथे उनका एक नाविल है फकीरा ये नाविल कई जबानों में तरजमा हो चुका है इनके लावा और भी तस्निफात और तहरीरे हैं इनमें अच्छी और बुली तरह की तखरीकात है लेकिन इससे किसी को इंकार नहीं हो सकता कि दरी तदब हमारे समाज और हमारी तहजीब जिसके दो चेहरे हैं जिसके दोहरे में यार है और मनाफकत जिसकी रगों में खून की तरह दोड़ी है उसके खिलाफ जबरदस बगावत है और एक आदश समाज का वो सपना भी जो इनसान के और सपनों की तरह अब भी अधूरा है बहुत बहुत शुक्रिया अगर आपके कोई भी सवालात है इस मोज़ को लेकर तो आप हमें हमारे तोर फी नंबर पर कॉल करकर पूच सकते हैं आखिर के 10 मिन्टों में उसके लिए आप हमारे तोर फी नंबर नोट कर लीजिए वो है 18000-11040 नंबर एक बार फेर नोट कर लीजिए 18000-10430 मिलते हैं एक छोथी से ब्रेक के बाद झाल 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 आपका एक बार फिर से स्वागे थे मित्रों हमारे इस लाइव लेक्शर में बेक पर जाने से पहले हम दलित अदब के बारे में चर्चा कर रहे थे और हमने आपको बताया था कि अगर आपके कोई भी सवालात है इस मोज़कों पर तो आप हमें हमारे टोलफी नंबर पर कॉल कर कर पूछ सकते हैं और आप कॉल आखिर के दस मिन्टों में करिएगा और उसके लिए आप हमारे टोलफी नंबर को नोट कर लीजे जो है 1-800-110-430 मित्रों आईए मिलकर स्वागत करते हैं डॉक्टर नौशादालम का एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है डॉक्टर नौशादालम और हम इस तरशा पर एक बार फिर से लेकी चलिए बहुत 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 शुक्रिया कुछ देर पहले हमने बात की थी दलीत अदब की एक तरह से रूप रेखा पर उसकी तारीख पर और उस लफस के हवाले से जो उसके लगवी और जो इस्तलाही माना है और उसकी जो पूरी तारीख है और दलीत अदब क्या महसुस करते हैं किस तरह की चेतना को वो समाश में लागू करना चाहते हैं या लाना चाहते हैं कि समाच के हर फ़र्द उस कर्भ को मेहसुस करें तो ये तो एक बात हो गई अब हम दलित अदब को अर्दु में तलाशने की कोशिश करेंगे देखिए ये बात द्रूस है कि अर्दु में दलित अदर अदब जो है उस तरह दो बलकूल नहीं है जिस तरह के मराटी में, हिंदी में, तमिल में, गुजरादी में, मल्यालम में और तेलगु में मिलता है इसकी कई वज़वाथ हो सकती है पहली वज़ा तो यह है कि अर्दु में हिंद इरानी या हिंद इस्लामी कल्चर का होना जिसमें आप देखते हैं कि इन्सानों के दरम्यान तफ्रीक की कोई गुझाश नी है यानी जिसकी रूज से इन्सानों के दरम्यान उनकी पेदाश और उनकी जात की बुनियाद पर किसी को कोई इमतियाज हासिल नहीं है ये एक बहुत बड़ी वज़ा है दूसरी वज़ा क्या है कि अर्दू अदब जो है वो बन्यादी तोर पर मदनी मरकजियत यानि कि जो अर्बन सेंट्रिक जो कल्चर है उस कल्चर की नुमाइनगी करता है तो ऐसे में यानि दर्बारों और महलों की जो सरप्रस्ती है अश्राफिया फिक्री रवये की जो का इजहार है उसमें उससे इतनी फुर्सत नहीं थी कि उसका अदब अवामी जिन्दगी बिलखोस हिंदूस्तान के देहातों में जो जिन्दगी पनप रही थी जो जिन्दगी यानि एक तरह से करब से गुजर रही थी उसका टूट हिस्सा बन जाए तो ये गालबन दो वज़ए मेरी समझ में आती हैं कि अर्दु में दलित अदब उस तरह से परवान नहीं चर चखा जिस तरह से दिगर ऑलाकाई ज़बानों में परवान चर चाभसा है इसलिए ये कहनों में कोई ख़बात नहीं है कि अर्दू में धलित अदब के वजूद उस शकल में हर्गिस नहीं है जिस शकल में दलिस डिस्कोर्स या दलिस चेतना जिस तरह से आज हम बोलते हैं और उससे जो समझते हैं तो कम से कम हमारे क्लासिकी अदब या उननीस्वी सदी तक की अदबी सर्माय में ऐसा कुछ हमें नहीं मिलता उसकी दू वज़ा मैंने आपके सामने रखी हैं बीस्वी सदी में आपके आकर देखेंगे कि उर्दू में काफी कुछ तदिलिया हुई है सबसे पहला नाम जो इस तदिली का एक तरह से मजहर बन करके आता है वो प्रेमचन का नाम है प्रेमचन के बारे में आप जानते हैं कि वो अर्दू में लिखते थे बाद में उन्होंने हिंदी में भी लिखा नवाब राय नाम लेकिन अर्दू में उन्होंने प्रेमचन कहते हैं कि उनका जिस तरह से नाम चल पड़ा और एक ऐसा लेखाकेक ऐसा फिक्शन निगार जिसने हिंदुस्तान के देहातों को जिस तरह समझाए शेहरों की जिस तरह समझाए बहुत कम लोग ऐसा समझ बाते हैं उन्होंने इस कमी की तलाफिक की है उनके बाद अफसाने आप पढ़ें उनके नाविल पढ़ें दलितों के मसाइल की तरजमानी वहां मिलती है फिर उनके बाद की जो नसल है जिनके अफकार और तसवराद पर प्रेमचंद के असरात किसी ना किसी तोर पर मजूद थे ने असल हैं अफ्मे चुकताई हैं अलियाबास हुसाइणी हैं खाजामाद अबास हैं आजम करेवी हैं आख्तर उराइनवी हैं घयासमत गद्धी हैं जीरानी बानों हैं अनور अजीम और आबिस सुहल वगए वगएरा वगएरा के बाद अफसानों में आप देखेंगे के और उस इहसास की तरजमानी भी इस अंदाज मिलती है कि उन्हें मुकमल तोर पर न सही मैधूद मानों में ही सही लेकिन उन अफसानों को दलित अदब के जुरे में जरूर शामल किया जा सकता है प्रेम चंद के अफसानों में हमें पहली दफ़ा दलित मसाहिल से वाकिफित होती है उससे आशना ही होती है देही तर्जे मुआश्रत की तरजमानी के हवाले से प्रेम चंद के बाद अफसाने दलित मसाहिल की तरजमानी की बेहतरी नमूने है ऐसे कुछ उनके अप्साने जिनको हम समझते हैं कि नुमाइंदा दलित अप्साने कहे जा सकते हैं उन में ठाकुर का कुमा, मंदिर, नेक बक्ती, घास वाली, सवा सेर गेहू, नजात, दूद की कीमत और कफन बहुत अहम है प्रेम चंद बनियादी दोर पर रिफॉर्मिस्ट हैं, इसलाप पसंद नजरिये के हामिल है उनकी फिक्र में अगर आप इनकिलाब काउंसु तलाशेंगे तो आपको मायूसी होगे तब्दीली कल्ब को आदर्श वादी जाबते और इसलाही फिक्र के साथ प्रेम चंद शोरी तोर पर मिलाए रखने में मसरूफ नजर आते हैं उनकी बेशतर कहानियां, आर्या समाज और गांधी वादी नक्ते नजर पर मबनी हैं जिन में इसलाही पहलु हावी रहता है उनका बन्यादी नजरिया क्या है प्रेम चंद का, उनकी कहानियों के बारे में समझने से पहले उनके बन्यादी नजरिया को समझना जरूरी है यह है कि इनसान फितरी तौर पर बेकुसूर है गलत सोहबत और बुरे रुजहनाद की वज़ा से उससे गुनाह सर्जद हो जाते हैं इसलिए उनसे बचना और उनकी इसलाह भी मुम्किन है ये है उनकी पुरी फिक्र का कहना चाहिए जिस्ट प्रेम चन्द की जो खास फिक्र है जो नजरिया है वो ये है कि इनसान फित्री तोर पर बेकुसूर है अब आईए उनकी कुछ कहानिया हैं उन कहानियों में हम देखते हैं किस तरह से दलिचेतना या दलिच जो मसायल है और उनका जो कर्ब है वो किस तरह से जलकता है उनकी कहानी है ठाकुर का कुवाँ हिंदूस्तानी मौाशरे में च्छुआ च्छुट की तफरीग पर मबनी कहानी है यह जिसमें च्छुटों को इस कुवें से पानी बरनी की जारत नहीं होती जो कुवाँ आलाजाद के लोगों के लिए मखसूस होता है दूसरी कहानी है दूद की क्यमत दलिच मसायल और दलिच होने के कर्ब पर मबनी एक कहानी है जिसमें दाई का काम करने वाली मंगी भंगन के जरीए गाऊं के रजाह जमेंदार के बेटे को अपना दूद पिला कर पालने और खुद अपने बेटे को उस दूद से महरूं करने की मजबूरि को पेश किया गया है इस कहानी में अलाजाद की जो सनवियत है अलाजाद के जो किरदार की उसका जो दोहरा किरदार है वो नुमाया होकर सामने आता है प्रेम्चंद की तीसरी काहानी है नजात में भी दलितों पर पंडितों और साहुकारों के जरीए किये जाने वाले जुम की दास्तान बयान की गई है जिसमें दुखी चमार जब पंडित के हाँ अपनी बेटी के सगाई के लिए महुरुत निकलवानी की बात करने जाता है ये कहानी बड़ी आहम है इस कहानी में एक तरफ दलितों के जरीए हिंदों मजभ के तहीं अकीदत का इजहार मिलता है वहीं दूसरी जानी बदले में आलाजात की जानिब से जालिमान रुए के इजहार को निशाना बनाया गया है तो प्रेम चिंद आप देखिए कि दोनों को वो निशाना बनाते हैं लेकिन अखीर अखीर में जाकर के वो बहुत सारी कहानियों में जिस तरह से उनका होता है कि वो ये मानते हैं कि इंसान बेकसूर होता है और गलत सहबत की विज़े से कुछ गलत संगत पढ़ने का यवे ज़ जाता है तो वो ये मानते हैं कि उन गुनाह उसे उन खराब कामों ये बचने की गूंजाएश हमेES아 इनसान के अंदर मوجود होती है तो वो जो ले है जो एक दलित अदीब के हाँ मिलेगी आपको वो जरा कमजोर पड़ती हुई दिखाई देती है प्रेमचंद के हाँ लेकिन ये बिल्कल सही बात है कि वो पहले अफसान निगार है अर्दू के जो बहुत समझ करके उस देही जो कहना चाहिए जो परंपरा है उस परंपरा के खिलाफ और एक आवाज उठाते हैं और इनसान को इनसान समझते है प्रेमचंद की कहानी मंदिर भी इसी तरह की थीम पर मबनी है इसमें अच्छूतों को मंदिर में दाखिल होने पर पाबंदी के मसले को पेश किया गया है प्रेमचंद की जो आखरी और सबसे एहम कहानी है वो कफन है दलित मसायल को एक नए अंदाज में पेश करती है ये नए अंदाज क्या है कर्ब तो हम सभी जानते हैं नया अंदाज ये किफन के किज़दार घेसू और मादो चमार है दाख एक आत्वार से लेकिन वो अपना अबाई पेशा अख्तियार नहीं करते हैं बलके वो मजदूरी करते हैं और मजदूरी भी वो जरा काहिल हैं काहिल और जो सुस्थ हैं ताके जो जमिंदार या साहुकार या जो लोग भी आलाजाद के हैं जब उन्हें काम पर बुलाते हैं तो ये समझ के बुलाएं कि एक ही आदमी काम करेगा इसमें दोसा नहीं करेगा तो इस तरह से वो इस तहसाल से भी बच जाते हैं गेसुक के बेटे जो है मादो की बीवी बुधिया वो दर्देश जह से जोपड़ी में तड़प रही है ये दोनों उसका कफन खरीदने के लिए जमिनदारों के पास जाते हैं गाउं के दूसरे आहम लोगों के पास जाते हैं वहां से कुछ रग़ा मिल जाती है और ये बाजार जाकर बजाए इसके के उसका कफन खरीदें उस पैसे की शराब पी जाते हैं और नशे में बदमस्त होकर वही गर जाते हैं उनका निकमापन और काहिली उनकी सोची समझी हिकमते अमली है ऐसा करने से वो दोनों ज़्यादा इस तरह साल से भी बज़ जाते हैं प्रेम चंद के बाद आप देखेंगे कि अर्दू में तरकी पसंद तहरीक का गल्बा हुआ और एक बड़ी काफी तादाद में अफसान निगार आए जिन्हों ने समाजी मसाइल पर मामलात पर हयात काईनात के मसाइल पर भी लिखका और जो आस पास की जिन्दगी में मसा प्रसूसी तवज्यों नहीं थी गई क्यों कि तरकी पसंद जो थिंकर्स थे मफक्रीन थे उनका ये एजमशन था मफरूजा था कि अक्तसादी एहसाल जैसी खत्म होगा तो बाकी मसाइल खुद बखुद हल हो जाएंगे खाव समाजी इमत्यास का मसला हो या फिर जिन्सी इमत्यास का मसला हो इसी लिए आप देखेंगे कि तरकी पसंद तहरीक के जिर असर दलित अदब उस तरह परवान नहीं चाह सका लेकिन इसके बावजूद यहां पर कुछ तखलीगात हमें ऐसी मिलती हैं जिन्हें हम देख कर कह सकते हैं कि इसमें दलित कर्ब को बयान किया क्रिश्चंदर का अफसाना कालू बंकी इसमें क्रिश्चंदर ने दलित होने के कर्ब और दलित नफसियान नफसियात है जो साइक की है उसकी बेहतरी पेशकर्श की है दलित मसाहिल और दलित नफसियात की तरजमानी के हवाले से एक दूसरी अफसानिगार खातून अफसा ये दूनों अफसाने नसर्फ दलित मसाइल की तरजमानी करते हैं बलके दलित मआशरे के हवाले से बाज एहम और बनियादी तसवरात की बाजयादी भी करते हैं अब देखिए के अफसान जो दो हाथ है उसका जो सिंटर केरक्टर है जो हीरो है उसे ये मालوم है कि उसकी बीवी ने जिस बच्चे को जर्म दिया है वो उसका अपना नहीं है लेकिन वो उसे अपने बेटे के तौर देखने के लिए मजबूर है कि आखिर उसे कमाने वाले दो हाथ मिल गए अब आप देखिए कि पेट की जो आग है जो भूक है वो कितनी शदीद है या कितनी शिद्ध से वो हावी हो शख्स पर कि वो ये देखने के लिए भी रवदार नहीं है कि वो किसका बच्चा है उसका अपना है या नहीं है वो इस मसाले ने पढ़ता ही नहीं है यह एक खरब है जिसको उन्होंने बयान किया है अश दो हाथ वाले अपसाने में एक दूसरा अपसाना है मेले का टोकरा इसमें आप देखें कि मजलूम दली तबके की सिर्फ रुदाद बयान नहीं की गई बलके इस तबके पर होने वाले मसालिम के हवाले से मुलक के निजाम और हमारी जो डिमोक्रिटिक हमारा जो सिट अप है उस पर भी एक कोशन मारक है एक सवाल ये निशान है आजम क्रेवी का अपसाना चूट अली अबास हुसाइनी का खुश किसमत लड़का कास्मी का रईस खाना अक्तर औराइनवी का तस्कीन हस्रत वगएरे भी ये सारे अपसाने भी और दो अपसाने में दलित मसाइल की तर्जमानी के लिहाज से काबले जिकर अपसाने है तरकी पसंद तहरीक से जरा कहना चाहिए जूनियर जो नसल है उनमें आप देखें कि जोगंदर पाल हैं, राम लाल हैं, खाजी अब्दु सत्तार हैं, गया सुद्दीन, गया सामत गद्दी हैं, जीरानी बानो, आबिस सुहेल, अनवर अजीम, ये सारे अपसाने आनिकार इनके हाँ भी हमें गाहे बगाहे ऐसे अफसाने देखने को मिल जाते हैं, जो जिनमें दली समाज के बाद हैं मसाहिल का इजहार, बहुत मौसिर अंदाज मिलता है एक बहुत मशूर अफसाना है, जाबिर हुसाइन का चमर्टू की नेकी इसके मुसनिफ जाबिर हुसाइन है, वो आलाजात के हिंदों की जानिफ से दलीतों पर ढाय जाने वाले मजालिम को जिस कहना चाहिए बेबाकी से, जिस सफाकी से पेश करते हैं, उसमें अफसानवियत और हकीकत का फर्क मिट जाता है ऐसा ने लगता है कि आफसान पर रड़ा है ऐसा लगता है, जैसे कोई पिक्षर, बिलकुल सामने कोई तसबीर चल रही है, बिलकुल आपके सामने वो सारी वाकियात घट रहे, वो सारे वाकियात हो रहे है ऐसा महसुस होता है चमरटों की नेकी ये अफसाना अगर आपको कहीं मिल सके जाविर हुसाइन इसके मुसन्निफ है तो इसे जरूर बढ़िए बिस्वी सदी में आप नाविल में भी आप देखेंगे ये तो फिक्शन की ये अफसानों की बात हो गई प्रेमचंद से लेकर प्रेमचंद के बाद जो नसलाई उसने भी अफसाने लिखे लिखे और उसमाज बाहर निकाले जाने का जो तसवर था जो कर्ब था उसको पेश किया है नाविल में आप देखेंगे एक बड़ा आहम नाविल है इस आहद के कहना चाहिए कि बहुत ही मशहूर और बहुत में मुंतास फिक्शन राइटर घजन फर अली उनका एक नाविल है दिव व्यबानी ये नाविल अर्दू में दलित अदब के हवाले से एक मुनफरी तखलीक का दरजन रता है क्योंकि ये नाविल जो है सिर्फ दलित मसले पर मरकूज नहीं है बलके इसमें दलितों के इस्तेहसाल के मजहभी और तारिखी तनाजुर को उजागर करने की साही भी मिलती है यानि अगर आपको किसी को गुलाम बनाएंगे ऐसे तो वो रिवल्ट कर देगा बागी हो जाएगा लेकिन अगर आप मजहभ की आर लेकर के उसे बनाएंगे या तारिखी कुछ ऐसा पहले उसे पेश करके बनाएंगे तो उसके पास कोई चारा नहीं रह जाता ये तो वो बात हुई जो हमने बात की के अर्दू फिक्शन में एक तरह से हमने ये देखा कि प्रेम चंसे लेके इसमेच चुक्ताई, क्रिश्चंदर, अलिय अबास हुसाइनी और फिर जाविर हुसाइन और फिर घजन फर अलिका हमने भी जिक्र के उनके नाविल का ये तो फिक्शन के हवाले से बात होगी, इसमें नाविल और अफसाने दोनों शामिल है अब हम देखते हैं कि अर्दू शायरी में क्या ऐसी कुछ मिसाले मिलती है तो उर्दू शायरी में भी कुछ मिसालें मिलेंगी आपको लेकिन कम है लेकिन जो मिसालें वो इतनी भरपूर हैं कि यहां पेश करने से मेरा जी चाहता है उन्हें पेश करने का एक मिसाल है कहना चाहिए कि जैन्द परमार हैं हमारे हैं उर्दू शायरी में दूसरे चंदरभान ख्याल का नाम आता है जहिन परमार का तालुग गुजराथ से है वो गुजराथी और हिंदी के साथ अर्दू में भी शेर कहते है अर्दू में उनके जो कहना चाहिए तीन शेरी मजमुए हमें मिलते हैं और वो तीनों मजमुए इस तरह हैं और मानिंद और पेंसिल और दूसरी नजमें ये उनके तीन शेरी मजमुएं के नाम है वो अपने मुनफरीद लबो लहजे और फिक्री आहंग के सबब कारेइन की तवज्जो का मरकज रहे है उन्हें साहित अकैडमी आवार्ड भी मिल चुका है जेंद परमार की शायरी बिला शुभा अर्दू शायरी में एक नई अवास की शायरी है वो अर्दू की जो कहना चाहिए कि जो ट्रेडिशन शायरी है जो रिवायती शायरी है उसका तो पास रखते है मगर रिवायत में गुम होने के बजाए उनके हाँ आप देखेंगे कि नई जमीन और नई आस्मान की तलाश में एक कोशिश मिलती है उस वो उस जमीन को और उस आस्मान को अपनी पहचान बनाना चाहते है उनकी शायरी में दलिश शूर का बेहद कहना चाहिए धारदार इजहार मिलता है उनकी तीनों शेरी मजमूर में दलिश हिस्सियत का जो इजहार है वो बहुत शिद्ध के साथ मौजूद है जिनमें बेचारगी के बजाए कहना चाहिए खुद एतमादी और खुद एरादियत की तेज आच मिलती है अब देखें कि ये फर्क होता है प्रेम चंद के हाँ मैंने बताया था आपको कि उनके हाँ रिफार्मिस्ट हैं वो वो इसलापसंद हैं उनके हाँ इनकिलाबी नसुर नहीं मिलता जहिन परमार के हाँ आप देखेंगे के बेचारगी नहीं है खुद एतमादी है और खुद एरादियत की तेज आच मिलती है वो उस कर्ब को महसूस कर चुके हैं और उससे निकनने की राह ढूनते हैं दली तरीक के रोशन तर होने का मशलका भी पता देती है उनका पहला शेरी मजमुआ है और के पहले हिस्से में ही आप एक नजम है मनू उससे पढ़िए आप उसकी आच को उसकी तपिश को महसूस करेंगे मैं उसका कुछ हिसाब के यहां पढ़कर के सुना देता हूँ मनू यह नजम है एक नएक दिन घर के आगे नीम की शाख पे नंगा करके लटका दूँगा तुश को मनू तेरी रगों को चीर पाड़ कर देखूँगा तूने पिया है कितना लहू मेरे बुज़र्गों का एक नएक दिन तेरी खाल उधरूँगा हमें तो सिर्फ ब्राहमन, शत्रिय और वैश्य की सेवा करना तो तूने लिखा था चमार, भंगी और चांडाल की तूने लिखी तकदीर गाउं के बाहर रहना और तूटे बरतन में खाना यहां का भैसा भी पंडित गधा भी गंगा जल पीता है लेतली तुछ को है मालूम, अब मैंने चील की मानिं उरणना सीख लिया है शेय की मानिं जस्त लगाना सीख लिया है लफ़ों को हत्यार बनाना सीख लिया है एक ना एक दिन तेरी खाल उड़़ के तेरे हाथ में रखतूँँगा तूने मेरे बाब को नंगा करके मारा था ऐसे तूने मेरे बाब को नंगा करके मारा था ऐसे ये बहुत तबील नजब है मैंने बहुत ही मुक्तसर आपको सिर्फ वो दिखाने के लिए वो कर्ब और वो गुसा वो कहना चाहिए तैश आप ये देखिए कि कितना कहना चाहिए कि गम कितना गुसा भरा होगा तब जाके इस तरह की कोई चीज किसी के खिलाफ निकलती है और कहना चाहिए कि वो एक तर्जमान बन जाती है एक पुरी तहरीक के पीछे जिस तरह की सोच है जो चेतना है उसके पीछे इस तरह की चीज़ें काम करती, ये फिकर आप देखें, कि अब मैंने चील की मानिंद उड़ना सीख लिया है, शेर की मानिंद जस लगाना सीख लिया है, लफजों को हत्यार बनाना सीख लिया है, पूरी नजब में ये जो हिस्सा है, आपको ये बताता है, कि जह परमार सिर्फ शायरी नहीं कर रहे हैं। सिर्फ जो है दलित मसायल को सामने नहीं ला रहे हैं। बलके एब वो उस चेतना को घर घर का हर फंद की जिन्दगी का एक ऐसा उसकी फिक्र का ऐसा हिस्सा बना देना चाहते हैं। जो कहना चाहिए कि जो जो जादपात का जो सक्ट गीर निजाम है उससे लोहा ले सके इसी मजमुए के आखरी हिस्से में शामिल नजम जो है अच्छूत में दलित हिस्सियत की कर्वनाकी कारी को एक ऐसी फजा में ले जाती है जहां दलित गर दलित तबकात तफाउत वाज़ नज़र आता है जैन के दूसरे मजमुए कलाम मानिद में एक बड़ी अच्छी नजम है जो मैं यहां पेश करना चाहता हूँ के मेरी जंग रोटी नहीं भोका अबराहमन भोका शत्रिय भोका वैश्य लड़ता है रोटी के लिए चांसी एक रोटी के लिए उसका सपना रोटी है मेरा सपना रोटी नहीं अचूत हूँ मैं मेरे साय से भी तुम कतराते हो मैं हूँ तुम्हारी बस्ती बाहर जहां तुम हकते हो वहाँ पर टाट की मेरी जुगी है कुए से लेकर मंदिर तक तुमने बनाई है दीवारे मनुगी उची दीवारे मेरे हिस्से में तो मिला है अपने लोगों का इमान और नफरत की आग मेरी जंग इसके खिलाफ तो मेरी जंग तो वो कहते हैं कि मेरी जंग रोटी की नहीं है जो रोटी है रोटी से बढ़कर है मेरी जंग रोटी की नहीं है इसी तरह से जहित परमार के अलावा चंदरबान ख्याल भी दोसे शायर है जोने बड़ी अच्छे शायरी की है और उन्होंने अपने कहा चाहिए कि उनके मजमुए किलाम है शोलों का शजर और गमशदा आदमी का इंतजार उसमें बहुत ही तफसील से जिस तरह से उन्होंने पेश किया है धरित मसाइल का कहना चाहिए जहित परमार की शायरी में ज्यादा हमें धरित हिस्यत नजर आती है और उनके हाँ जन्दवान ख्याल के हाँ भी हमा वो दिखता है लेकिन उनके जाती तजर्बों और मुशाहतों को वो इस्तियाराती तरसील का वसीला बनाते हैं तो उनके शायरी में धलित एहसास और शुहूर असरी सियासी जो कैन्वस पर उभरने वाले हालात हैं उन सियाह रंगों से कंटरडिट भी करते हैं जो इंसान अगदार की जो इंसानी अगदार कुशी की दर पहे हम आपको थोड़ी दिर के लिए सर रोकना चाहेंगे कि हमा था क्राशन आया हुआ है वारहै नसी से हलो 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 हलोください ऐलो हलो मखें हलो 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 अब अपने नाम बताए मिह और अपना प्रसुन पूछिए हाँ मैं मुझे प्रश्न पूछना है हाँ जी पूछिए हलो अपना प्रश्न पूछिए जी मेरा नाम पौण आम आराउन की से बोल ला हूँ पर अपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे इस कारिकरम में खिर पर अपना प्रश्न पूछिए प्रेस्ट रही बाद का समाजी कुरुतियों कर्ब करने पर क्या प्रभवा रहा प्रशन एक बाद फिर से दो राएंगे उर्दू लिटरुरि मुविंट का तब अब प्रशन एक बाद फिर से दो राएंगे अपना है का अ有 हमें लग रहा है कि वह पूछ साहते हैं उर्दु लिट्रिर बॉमंटका समाज प्या पर पड़ा है जहां तक मुझे समझ मे आया है कि अरदू लेटरीम क्मेmond का समाज पर क्या प्रभाफ पड़ा है समाज जो है हमारी आसपास की जिन्दगी है जिस तरक कहना चाहिए कि हिंदी अदब है अंग्रेजी अदब है उसका क्या परफाब पड़ता है ये बहुत साफ सी बात है कि अदब कोई खला में पैदा नहीं होता अदब जो है आसपास की जिन्दगी से परतीब पाता है शायर कोई भी शायरी कर रहा है तो वह सिर्फ ख्यालक में शायरी नहीं कर रहा है ख्यालके सासाथ वह कभी कभी जो सामने चीज़ें जिए दीए हैं उनको भी अपने जहने में रहक करके अपने तख्यूल को मिला करके वो पेश करता है तो आगे चल करके हम इनी अदब से अपनी जिन्दगी को समझने की कोशिश करते है कि पास्ट में माजी में किस तरह के हालात थे जिसे हमारे हैं उर्दू शायरी में एक सिंफ है सारी सिंफों में घजलों में भी नजमों में मिलता है लेकिन एक सिंफ है शहर आशो उसका जिकर मैंने खास इसलिए किया कि जैसा कि परभाव वाली बात जिनों ने कही उस परभाव को समझने के लिए हवाले से किया वरना घजलों में बहुत अच्छी तरह से उन चीजों की नमाइंदी की होती है एक सिर्फ शहर आशोब है जिसका जिकर क्या मैंने उसमें आप देखेंगे कि नजीर अकुरबादी आगरे के शायर थे और उन्होंने उस जमाने में जो 36 कारोबार थे वहां पर उस 36 कारोबार के बंद होने का जो जिकर किया है उन्होंने अपनी एक शायरी में तो उसका हमें पता सिर्फ उसी शहर आशोब से चलता है इसी तरह से सौधा ने मिर्जा मुहमद रफी सौधा हैं उन्होंने मुगल जमाने में जो भी फौज के हालात थे यानि अमीरों के पास इतने पैसे नहीं रहते थे कि फौज को मिंटेन करें तो वो करते जरूर थे कि नोगरी करते थे लेकिन उनको सैली नहीं मिलती थे तो वो जितने भी हालाद है यानि उस पूरे असकरी निजाम को समझने के लिए मगलिया सल्तनत के उन चीजों को समझने के लिए हमें इस तरह की अधवियात का सहारा लेना पड़ता है तो हमें ये एक तरसी की कह सकते हैं कि लोगों में जाकरुटा आ जाती है पढ़ने के बाद और उनको अर्शास होता है ज्यादा बेहतर समझ पाते हैं कि आज जो भी हाला चलने शायद आज का शायर या आज का अफसाना नवीस जो भी लिखता है उसको ज्यादा बेहतर तरीके से हमारे दस साल के बाद या बीस साल के बाद जो रीडर्स आएंगे उनको समझ सकते हैं क्योंकि जिस आहद में आप जीते हैं ना उसको आप सही से एवैड़ुएट टी कर पाते हैं जब उस पे बीस साल पचास साल गुजर जाते हैं तब आप समझ में आता है कि कहां आपने गलती की थी कहां आप से चूक हुई थी और कहां आप अच्छे थे ते ते इसका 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 जो जायजा है ये बात में ही पता चलता है तो अभी जो परभाव की बात है तरकीप पिसंट तरीक का हमने परभाव देख लिया कि उसने जो मिहनतकश्ट तबका था जो मुझधूर तबका था उसकी आवाज में आवाज मिलाई इहसान दानीश बहुत चाहिए कि modernism है उर्दु में भी तो शायर या अधीब या कहना चाहिए वो मिरिख पे वो नहीं है वो इसी दुनिया में रह रह रहा है इसी आसपास रह रह रहा है जो भी हालात उसके आसपास गुजर रहे हैं वो देख रहा है और उनसे वो फरभावित हो रहा है उससे असा तलाश सकते हैं जब उस पे एक जमाना गुजर जाता है एक वक्त गुजर जाता है तो फौरण तलाशने में हमें जरा मायूसी होती है थोड़ा disappointment मिलता है लेकिन अगर उस पे 20 साल गुजर जाते हैं वाके पे आज हम देखिए कि कितने बहुत अच्छे तरीके से हम जब तक वो फेस ओवर नहीं होगा तब तक आप उन चीज़ों को नहीं समझ सकते हैं अभी जिस जोर से आप गुजर रहे हैं अभी कहना चाहिए कि हंगामा है यह जब गुजर जाएगा दो चार साल गुजर जागा तब आपको पता लगएगा कि कहां कहां खामिया थी कैस कैसे कैसे आपको गुमरा किया गया कैसे किसे आपको भटकाया गया तो यह अदभ का मामला यही हुता है कि फौरन उसका आष्छ को आथ लेकिन वो दूरेस नजर के लिए होता है जो बारीग भी नज़र होती जिनकी वो समझ पाते हैं कि कि हां यह यह जेखो यह तबदिल अगर आपके कोई भी प्रश्न है इस से जुड़े या आपके सुचहाव है तो आप हमें हमारे मेल आईडी पर लिखकर भेज सकते हैं उसके लिए आप हमारा मेल आईडी नोट कर लीजे जो कि है इनफू.cec.nice.in हमसे जुनने के लिए आपका बहुत बहुत धनिवाद और हम फिर से आप से मिलेंगे डिक्टर नौशाद आलं के साथ एक बार फेर उर्दू लिट्री मोमेंट के एक और नए मौजू के साथ आपका बहुत बहुत धनिवाद दोक्टर आवाद बाश्याद झाल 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 ही जएाद लिए हैंट